आज हम हिंदिकाल पार्ट की तीम पढ़ेंगे बुल जुदार इस पार्ट में हमको बताया गया है इमानदरी का महात्व और यह भी बताया गया है कि जिवन में हार या जी जो भी आएं हमें समान भाव से प्रहम करना चालें ता यह आवान पार्ट पढ़ते हैं आज वार्षिक परिक्षा का नकीचा आने वाला था कक्षा में सभी बच्चे घबरा रहे थे लेकिन सबसे ज़्यादा मेरा घबरा रही थी सदा प्रतम आने वाली मेरा ने कभी अपने परिक्षा फल की चिंता नहीं की थी उसे हराने वाला कुक्षा में अब तक कोई था ही नहीं उसकी और दिती आने वाली लड़की के बीच कई अंकों का अंतर होता था लेकिन इस साल बार कुछ और ही थी जब से नई लड़की रुपाली कुक्षा में आये थी या अंतर कम क्या लड़क समाप्त हो गया था जब माही परिक्षा में मीरा रुपाली थी और रुपाली दिती आ परंतु केवल दो अंकों से के अंतर से जब माही परिक्षा में रुपाली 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 थी और मीरा दिती आ फिर से दो अंकों का फर्क था अब हम दोनों के अंक बराबर हैं अब सब कुछ वार्षिक परिक्षा पर निर्भर करता है और अपकी मार तो मेरा चा नंबर का एक सवाल गणीत की परचे में छूट गया था मारे खबराट के मीरा के पैट में उथाई पुतल हो रही थी श्रीमती शर्मा परिक्षा फल का पुलिंदा लेकर कक्षा में आई उन्होंने पुलिंदा मैच पर रख दिया बच्चों इस बार भी हमेशा की तरह मीरा प्रता में और दूती इस्थान पर रुपाली है और अंतर वही तो अंकों का श्रीमती शर्मा हस्ते हुए बोली अब तुम एक एक करके आओ और अपना परिक्षा फल ले जाओ मीरा परिक्षा फल लेकर उसे खोल कर अपने अंक देखने लगी गणिक में सो पर ऐसा कैसे हो सकता है बदाईयो तब ही आवाज आई सामने रुपाली खड़ी थी रुपाली तुम्हरे गणिक में कितने अंक हैं मीरा ने पूछा सो क्यूं तुम्हें भी तोत नहीं मिले होंगे मीरा कुछ नहीं बोली तब ही छुट्टी की गंटी बच गई मीरा ने अपनी किताब बे उठाई और बीना किसी से कुछ बोले घर की तरफ चल दी मा दर्वाजे पर ही खड़ी प्रतिक्षा कर रही थी तुम्हारा परिक्षा फल कैसा रहा उन्होंने उच्षुकता से पूछा मीरा ने परिक्षा फल मा को पकड़ा दिया और धम से पास पड़ी कुर्शी बर बैट गई प्रतम तो आई हो फिर मूग क्यों उत्रा है परिक्षा फल देखकर मा ने हैरानी से पूछा मीरा चुप रही मैं तुम्हारे पिताजी को फोन करती हूँ शाम को बाहर चलेंगे एक ने टुकिये मा मुझे आपसे कुछ पूछना है कहो मा ने कहा अगर कलती से किसी परचे में आपको अधीक अंक मिल चाहे जो आपको नहीं मिलने चाहिए और इस कारण आप प्रतम आ जाए तो क्या करना चाहिए चुप रहकर अपने प्रतम आने की खुशी मनाने चाहिए या भूल सुधार करवानी चाहिए चुप रहना तो बेमानी होगी बेटी मा बोली मा आपने मुझे एक बड़ी दुविधा से बचा लिया मैं अभी आए इतना कहले कर मीरा ने परिक्षाफल उठाया और बाहर निकल गई आधे गंटे बाद जब मीरा घर में घुसी तो बिल्कुल बतली हुई थी मा की कले से में बाहर डाल कर बोली आज शाम को कहां ले जाओगी मा यहाँ एकदम ऐसा क्या हो गया जो खुशी से फूली नहीं समा रही हो थोड़ी दर पहले तो मुझ लटका हुआ था मा अच्छत सी बोली मीरा ने परिक्षाफल मा के सामने रख दिया मा ने देखा गणीत के अंक 96 हो गये थे और इस्थान दिती है इसका क्या मतलब उन्हें ने पूछा मा मेरा चाह नंबर का एक सवाल गणीत में छोट गया था इसलिए मुझे 96 अंक ही मिलने चाहिए थे रुपाली के गणीत में 100 अंकल आए इसलिए वही रथम आई है यही बूल सुधार करवा कर आ रही हूँ और इसलिए इतनी खुश हूँ मा ने अपनी इमानदार बेटी को गले लगा लिया आज वाशीक परिक्षा का नतीजा रिजन्ट आने वाला था ठीके सब बच्चे घबरा रहे थे आप भी घबराता है ना ऐसे वो लोग भी घबरा रहे थे लेकिन एक मीरा थी लड़की वह जादा घबरा रही थी क्यों क्योंकि वह हमेशा फास्ट आती है तो उसको चिंता थी कि इस बार मेरा परिक्षा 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 क्या होगा उसको हराने वाला परिक्षा में कोई नहीं था इसलिए वह हमेशा नहीं घबरा थी लेकिन इस बार एक नहीं लड़की ने एडमिशन लिया था जिसका नाम रुपाली था लेकिन वो भी पढ़ने में बहुत अच्छी थी तो मीरा और उसके नंबरों में ज्यादा अंतर नहीं आते थी जब त्री माई परिक्षा हुई थी तो मीरा ब्रत्म आई थी और उपाली उससे दोंकों से पीछे रह गई थी और जब छे माई परिक्षा आई थी तो रुपाली प्लत्म आई थी और मीरा दो नंबर से पीछे रही थी तो उनके जो नंबर थे वो बराबर हो गए थे ठीके और मीरा जो है वो एक्जाम में चार नंबर का एक कोशन जो है वो छोड़ आई थी उसका छूट गया था ठीके तो इसलिए उसको गब्रहाट हो रही थी कि मेरा पता नहीं रिजल्ट क्या होगा मैं फस्स हाऊंगी या नहीं हाऊंगी जो थी शोटी शीमती शर्मा वो जम रिजल्ट लेकर आई कक्षा में और उन्होंने रखा और जब उन्होंने बताया कि मीरा कक्षा में रठा माई है और जुद्रिय स्थान पर रूपाली आई है फिर से दो उउंकों का डिफ्रेंस अंतर था तो शर्मा जो मैम थे उनके उन् अपना परिक्षा, फल ले लो, अपना अपना डिजन ले लो, लेकिन मीरा ने जैसे ही उसकी कॉपी देखी, तो उसकी मैक्स में सो थे, तो उसमें सोचा ये कैसे हो सकता है मेरा, तो एक कोशन जो था, जूट गया था, तब ही रुपाली ने उसे कहां बताई हो, तो फिर मीरा ने रुपाली से पुछा कि तुम्हारे करिंग में कितने नंबर आया है, तो मीर, तो रुपाली ने भी क्या कहा, कि मेरे भी हंड्रेट अंका है है, फिर छुट्टी हो गई, तो जब अपने अपने घार की तरफ चले गए, ठीके, फिर श्रीमति शर्मा जो है, उनकी शिक् रख दिया, फिर उन्हों ने बताया, कि बच्चो इस बार भी मीरा फर्स्ट आईये और रुपाली सेकेंड आईये, दोनों में फिर से तो अंकों का अंतर है, ठीके, और तुम सब एक एक करके आओ, और अपना रिजल यहां से लेके चले जाओ, मीरा ने जैसे ही अपना रि तो मीरा ने सचा, यह कैसे हो सकता है, यह ना, मही रुपाली भी खड़ी थी, उसने उसे बदाई दी, फिर मीरा ने रुपाली से पूछा कि तुम्हारे अंकों कितने आए हैं, तो रुपाली ने भी कहा कि मेरे भी सो आए हैं, तभी छुट्टी की गंटी, बैसके और सभी मीरा ने अपनी किताबे उठाई और अपनी घर की तरफ चल दिये, मीरा की मा जो थी, वो दर्वाजे पर खड़ी होके स्लिपतिक्षा कर रही थी, फिर जैसे ही मीरा घर पहुची, तो मा ने खुशी खुशी पुचा, कि क्या रहा तुमारा रिजल, तो मीरा ने अपना रि शेरे में थी, कि मीरा पत्तमाये, फिर भी ये चुप क्यों है, फिर मा ने कहा, मैं तुमारे पिताजी को फोन करके हो, बार शाम में गुनने चलेंगे, तो मीरा ने कहा, मा अभी एक मेट रुकिये, फिर मा ने कहा, कहो, क्या हुआ, फिर मीरा के मन में जो चल रहा था, वो उसने उसकी मा से पुछा कि अगर गलती से आपको पेपर में अगर अधिक अंक मिल जाए जादा अंक मिल जाए जो आपको नहीं मिलने चाहिए इस कारण से आप प्रथम भी आ जाए जो गलती से नंबर मिल गए है उसके कारण से आप प्रथम भी आ जाए तो आप क्या करेंग आप चुप रहकर या तो प्रथम आने की खुशी मनाएंगे या तो अपने भूल सुत रहेंगे तो माने कहा की चुप रहना तो बेमानी होगी यह ठीक नहीं है फिर मा ने जो है उसकी परिशान जो मीरा के मन में दूविदा चर दी थी परिशानी चर दी थी उससे बचा लिया फिर मीरा को समझ में आया यह नहीं यह मैं तलत करियो हो फिर मीरा वो परिक्षाफल उठाया और बहर चले ले जब फिर वो आदे गंटे बाद घर पर आई तो वो बदली-बदली थी, एकदम खुश थी ठीके, मा से गले मिलकर वो बोली कि कहा ले चलोगे मा आज भूने ठीके, वो बहुत खुश थी ठीके, फुली नहीं समा रही थी फिर मा ने सुचा कि थोड़ी देर पहले तो इसका मूल लटका हुआ था चानल नीरा को क्या हुआ तो मीरा ने फिर मा को रिजल सामने रख दिया और बताया कि मेरे गणित में 96 माँ साय है और मैं 23 स्थान पर आई हूँ तो मा ने पुछा कि इसका क्या मतला तो फिर मीरा ने बताया कि ममी, मा में 4 नंबर का सवाल गणित में छुट गया था मुझे 96 नंबर मिलने चाहिए, माक्स मिलने चाहिए और रुपाली के गणित में 100 आई है इसलिए वही प्रतम आई है यही भूल सुद्रार करवा कर आ रही हूँ इसलिए इकनी खुशे है, यही भूल उसने अपनी सिरा ली थी इसलिए उसलिए खुशी हो रही थी मा ने भी अपनी इमान्दार बैटी को गले लगा लिया तो हमें मीरा ने क्या किया अगर वो नहीं बताती इमान्दारिसे तो उसकी मन में एक दुवीधा रहती ठीके वो कभी खुश नहीं फर्स आके भी खुश नहीं थी ठीके लेकिन उसने अपनी गलती पताई उसने अपनी बूल सुत्रा ली तो वो खुश ही है ठीके इसी तरह हमें भी अपनी मानदारी रखना चाहिए हमें कभी जूट नहीं बोलना चाहिए ठीके क्योंकि जिन्दकी में हार याजी तो चलती रहती है ठीके पाठ शारांश पाठ शारांश में आपको ये कहानी के बारे में बताया गया है अनमूल बच्चन गलती करने पर उसे चुपाए नहीं बलकि उसका सामना करते हुए गलती को सुधारे गलती अगर हो जाए हमसे तो हमें उसे चुपाना नहीं चाहिए उसका सामना करना चाहिए ये पाठ से हमें सिख मिर रही है ठीके तो जैसे मीरा ने सामना किया इसी प्रकार आप भी कीजिएगा तो हमारे मन को क्या होता है, एक संतुस्टी मलती है ना, इसले अगर आपसे भी कुछ गलती हो जाए, तो आप उसे बता दीजिए, ठीकी, उसे चुपाईए नहीं, ओकी, फैंक यू अब बाचित करें, मोहिक प्रस्ण लएं, का पुछायें, बच्चे क्यों घबरा रहे थे, बच्चे इसले घबरात है थे, क्योंकि उनके वार्षिक परिक्षा का नतीज आने वाला था 6 माई परिक्षा में कौन प्रतम आया 6 माई परिक्षा में रुपाली प्रतम आयी थी मीरा की कक्षा अध्यापिका का नाम क्या था मीरा की कक्षा अध्यापिका का नाम श्रीमती शर्मा था वार्शिक परिक्षा में मीरा का गणीत में कितने अंक का प्रश्ण चूट गया था वार्शिक परिक्षा में मीरा का गणीत में चार अंक का प्रश्ण चूट गया था प्रश्ण सेकेंड दिखिये लिखी अब आपको लिखना है मीरा की गब्राहट का क्या कारण था मीरा की गब्राहट का कारण यह था कि वाशिक परिक्षा में गणीत में मीरा का चारंग का सवाल छुट गया था इसलिए वो गब्रा रही थी मीरा ने अपनी मा से क्या पूछा मीरा ने अपनी मा से पूछा कि गलती से अगर मुझे पड़्चे में अधिक अंक मिल गए है तो क्या करना चाहिए मीरा ने भूल सुधार कराने के लिए क्या किया मीरा ने भूल सुधार कराने के लिए कक्षा द्याबिका के पास जाकर अपने अंक कम करवा लिए मा ने मीरा को गले क्यों लगाया मा ने मीरा को गले इसलिए लगा लिया क्योंकि उसने अपनी मांदरी दिखाई इसलिए मा ने प्रसन हो क्या उन्हें गले लगा लिया प्रश्म तीन सही उत्तर चुने का मीरा पहले परिक्षा फल की चिंता नहीं करती थी जो कि उसने परिक्षा नहीं दिये थे कोई उसे हराने वाला नहीं था वा किसी से डरती नहीं थी उसे स्वयम पर बहुत विश्वास था क्या था? मीरा को कोई परिक्षा में हराने वाला नहीं था ख 6 माई परिक्षा में रुपाली किते अंकों के अंतर से प्रथा माई 2, 4, 5, 6 किते अंकों से प्रथा माई थी 2 अंकों से है ना ग भूल सुधार करवाने से पता चलता है कि मीरा दयालू थी परिश्रमी थी, शहनशिक थी या इमानदार थी क्या थी मीरा इमानदार ही 4, ये समवाद किसने किस से और कब कहे क, इस बार भी हमेशा की तरह मीरा प्रथम है यह जो है उनकी कक्षाद्या पिकाने कहा था किस से कहा था, बच्चों से कहा था और मीरा के प्रथम आने पर कहा था ठीकिन, ख, प्रथम तो आई हो, फिर मूँ क्यों उत्रा हुआ है ये जो है, ये मीरा की ममी ने कहा, किस से कहा, मीरा से कहा मीरा के प्रथम आने पर उसके उदास होने पर कहा ठीकिन, मुल्य प्रणप प्रश्ण परिक्षा में अच्छे अंक पाने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए चर्चा करें या सोच कर अपने ममी पापा से घर पर चर्चा कीजिएगा फर्स्ट निमनलिखित अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखे हमें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना है का जो सब्दा हमें एक बार आता हो उसे क्या बोलते हैं सब्दाहिक जो पंद्रह दिनों में एक बार हो उसे बोलते हैं पार्शिक जो मास में एक बार हो उसे बोलते हैं मासिक जो तीन मास में एक बार हो उसे बोलते हैं त्रे मासिक जो छो मास में एक बार हो उसे बोलते हैं छे माई जो वर्ष में एक बार हो उसे बोलते हैं वर्षिक इन सयुक्त अक्षरों से तीन तीन नए शब्द बनाएं देखिए यहाँ पर हमें सयुक्त अक्षर दिये हुए हैं उनसे हमें तीन तीन नए शब्द बनाने हैं जैसे देखो इन तीनों को मिला के हमने बनाया श, तो परिश्रम, श्रीमान और श्रीमति ये तीन नए शब्द बनाया हैं, ऐसे इन तीनों से मिलकर हमने बनाया है श, तो इससे हम बनाएंगे शत्रिय, शमाशील, रक्षक, इन तीनों से मिलकर बनाया है ग्य, तो बनाएंगे ग्याता, ग्यानबान, विग्यान, अब इन तीनों से मिलकर हमने बनाया है त्र, तो यहाँ पर बनाएंगे पत्रकार, चित्रकार, त्रेता, ठर्ड, गब्राहट शब्द नीचे दिये दो शब्दों को जोड़कर बना है, देखिए हाँ पर गब्रा प्लस आहट, तो इन दोनों को जोड़कर हमने बनाया है गब्राहट, ठीके, आप भी इन शब्दों में आहट शब्द जोड़कर नए अब हमें क्या दिया हुआ है, यहाँ पर गर्मा, चिल्ला, मुस्करा, फुसफुसा, इन शब्दों में हमें भी आहट जोड़कर घब्राहट जैसे शब्द बनाने हैं, तो देखो, हमने जब गर्मा में आहट जोड़ा, तो यह हमारा बन गया, गर्माहट, अब चिल्ला मे मुस्करा में आहट जोड़ा, तो क्या बन जाएगा, चिल्ला आहट, मुस्करा में आहट जोड़ा, तो क्या बन जाएगा, मुस्कराहट, ओके, और फुसुसा में आहट जोड़ा, तो यह बन जाएगा, उस उसाहट बाशा बोध फर्स्ट विशेशन आज हम विशेशन देखेंगे कि क्या होता है सो अंक इमानदार बेटी वार्षिक परिक्षा प्रथम इस्थान इन शब्दों में सो इमानदार वार्षिक और प्रथम ये सभी अंक, बेटी, परिक्षा और इस्थान शब्दों की विशेशन पता रहे हैं इसलिए ये सभी शब्द विशेशन हैं अब देखेंगें आपें जो सो, इमानदार, वार्षिक और प्रथम जो हैं ये बता रहे हैं कि अंक कितने मिले हैं सो अंक मिले हैं बेटी के सी हैं, इमानदार हैं, परिक्षा कौन सी थी, वार्षिक थी क्या इस्थान प्राप्त किया, प्रथम इस्थान प्राप्त किया तो ये हमें क्या बता रहे हैं ये सभी शब्दों की क्या बता रहे हैं विशेशन बता रहे हैं ठीके, इसलिए ये सबी शब्द को हमने विशेशन कहा है, ये इनकी विशेश्था बता रहे है, इसलिए इसको विशेशन कहा गया है, ठीके, संग्या या सर्वनाम शब्दों की विशेश्था बताने वाले शब्द विशेशन कहलाते हैं, संग्या क्या होता है, प्राणी, व और जो संग्या और सर्वनाम शब्दों की विशेशता बताता है, उसे विशेशन कहते हैं, ओके? दिये गए संग्या शब्दों के साथ उच्चित विशेशन जोड़े हैं, अब हमें उच्चित विशेशन जोड़ना है, ठीके? देखे, कवाले में मिनिट दिया है, तो पाँच मिनिट, घव में देखे, पुस्तक, मोटी, पुस्तक, ठीके? घव में लड़की, सुंदर, लड़की, ठीके? घह में देखिए, मोसम, ठंडा, मोसम, डह में देखिए, परिक्षा फल, वार्षिक, परिक्षा फल, ठीके, चह में देखिए, चित्र, एक, चित्र, ठीके, चह में देखिए, गंटा, बड़ा, गंटा, ओके, जह में देखिए, बादल, काले, बादल, ओके, सेकेंड इन मुहावरों का वक्तियों में प्रयोग करें कमू उतरना लग दुखी होना ठीके इसका क्या होगा परिक्षा में कम नमबर आने पर रंजना का मुह उतर गया मतलब वो उतास हो गई ठीके फूला ना समाना मतलब खुशी होना बहुत खुश होना ठीके भाई के परिक्षा में अवल आने पर वह फूला ना समाया उके मतलब बहुत खुश होना वो कल्पना की उड़ान इमानदारी विशे पर अपने शब्दों में एक लगू अनुच्छेत लिखे आपको इमानदारी पर यहाँ पर लिखना है कि इमानदारी एक अच्छी आदत होती है जिसे सभी को अपनाना चाहिए इमानदार व्यक्ति जीवन के प्रतेक्षेत्र में सफल होते हैं इस प्रकार आप भी लिख सकते हैं इमानदारी के उपर कुछ अलग करें संख्या लिखते समय हम एक, दो, तीन, चार, पाच आदी अंग्रेजी के अंक लिखते हैं परन्तु हिंदी, संखेत, पद्दती में अंको को लिखने का अलग ही तरीका है प्रके आज हम हिंदी में लिखना सिखेंगे नीचे हिंदी तथा अंग्रेजी में अंक दिये गए हैं शब्दों में लिखें अंको को बोल बोल कर पढ़े और याद करें देखो, एक ऐसा लिखते हैं, देखो ये इंग्लिश का है और ये हिंदी में उन्होंने बताया गया है कि कैसे लिखते हैं, ठीके? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस ठीके? लेवन को क्या बोलना जाता है? ग्यारा, इसे पर कर बारा, तेरा, चोदा, पंदा, सोला, सत्रा, अट्रा, उन्नेस, बीस 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 इसे आप भी बोले, पढ़े और इसे याद करें, ठीके? ठीके? ठैंक यूँ